नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस चैनल Vedic Drishti पर। दोस्तों, सप्ताह के प्रत्येक दिन की तरह शनिवार का भी विशेष महत्व होता है। ज्योतिष शास्त्र में शनिवार को सबसे विशिष्ट दिन माना जाता है, क्योंकि शनिवार का संबंध शनिदेव से होता है। भगवान शनि को न्याय का देवता माना जाता है, जो स्वभाव से काफी क्रूर और उग्र होते हैं। पुराणों के अनुसार शनिदेव पृथ्वी लोक के एकमात्र ऐसे स्वामी हैं जो इंसानों को उनके कर्मों के हिसाब से फल प्रदान करते हैं, जिस कारण शनिदेव को कर्मफल दाता भी कहा जाता है। इतना ही नहीं, शनिवार का दिन शनि देव से संबंधित होने के साथ ही भगवान शिव और हनुमान जी से भी संबंधित होता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में भगवान शनि की वक्र दृष्टि पड़ती है, लेकिन ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जो मनुष्य शनिवार के दिन भगवान शनि के प्रिय कार्यों को करता है, उन पर भगवान शनि भी प्रसन्न होते हैं, जिससे उस व्यक्ति के जीवन में मान सम्मान, धन और संपत्ति की बढ़ोतरी होती है तथा कुंडली पर शनि का प्रभाव भी शांत हो जाता है। वही जो व्यक्ति भगवान शनि के विरुद्ध कार्य करता है और शनिवार की महत्ता को नहीं समझता है, ऐसे व्यक्ति शारीरिक, मानसिक और आर्थिक रूप से पूर्ण तरह बर्बाद हो जाते हैं। तो चलिए जानते हैं शनिवार को किन कार्यों को करने से भगवान शनि प्रसन्न हो जाते हैं। दोस्तों, शनिदेव को काला रंग अत्यंत प्रिय है, इसीलिए शनिवार के दिन काले रंग की चीजों को धारण करना बहुत ही शुभ होता है। शनिवार को शनि मंदिर में आप काले वस्त्र धारण करके अवश्य जाएं। शनि देव प्रसन्न होकर आपकी मनोकामना को अवश्य पूर्ण करेंगे। शनिवार के दिन काले रंग की चीजों का दान करना बहुत ही शुभ होता है। शनिदेव की कृपा पाने के लिए आप शनिवार को काले तिल का दान जरूर करें। शनिवार को लोहे की वस्तुओं का दान करना भी शुभ होता है, किंतु इस दिन लोहे से बनी चीजें खरीदनी नहीं चाहिए। शनिवार के दिन आप काले रंग के जूते अथवा चप्पल शनि मंदिर में जाकर गरीबों को दान में दें। ऐसा करने पर शनिदेव अत्यंत प्रसन्न होते हैं और सुख समृद्धि प्रदान करते हैं। शनिवार के दिन झाड़ू खरीदना बहुत ही शुभ होता है। शनिदेव को स्वच्छता अत्यंत प्रिय है और झाड़ू स्वच्छता करने के काम आती है, इसीलिए इस दिन झाड़ू खरीदकर अपने घर पर लाएं। इससे धन संपत्ति में वृद्धि होती है। शनिवार को झाड़ू का दान करना भी शुभ होता है। शनिवार के दिन नमक खरीदना अशुभ माना गया है। इससे मनुष्य को कर्ज संबंधी परेशानियों का सामना करना पड़ता है।
शनिवार के दिन ईंधन खरीदना भी अशुभ माना जाता है, इसीलिए शनिवार को रसोई गैस, माचिस अथवा केरोसिन भूल से भी नहीं खरीदना चाहिए। शनिवार के दिन व्रत करना बहुत ही कल्याणकारी माना जाता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार शनिवार का व्रत भगवान शनि से संबंधित है। इस व्रत से सभी कष्टों से मुक्ति प्राप्त होती है। इतना ही नहीं, इस व्रत से शनि की साढ़े साती से भी मुक्ति प्राप्त होती है। नौकरी और व्यापार में सफलता की प्राप्ति के लिए शनिवार के दिन पीपल के पेड़ को मीठा जल चढ़ाकर तिल या सरसों के तेल का चौमुखी दीपक जलाना चाहिए। हनुमान जी के भक्तों पर शनि देव अपना प्रभाव नहीं दिखाते हैं, इसलिए शनिवार के दिन हनुमान जी की उपासना अवश्य करनी चाहिए तथा शाम के समय में हनुमान जी को बूंदी के लड्डू चढ़ाने चाहिए। इसके अलावा आर्थिक तंगी और पारिवारिक क्लेश से बचने के लिए शनिवार के दिन काले वस्त्रों और काले छाते का दान करना चाहिए, क्योंकि काला रंग शनि देव का प्रिय रंग होता है। इस कार्य से शनिदेव की कृपा अपने जातक पर हमेशा रहती है। इन सब कार्यों के अलावा शनिदेव की कृपा पाने के लिए काले तिल या काली दाल का दान करना ज्योतिष शास्त्र में सबसे उत्तम माना जाता है। शनिवार के दिन भूलवश भी बाल या नाखूनों को नहीं काटना चाहिए। वही औरतों का बाल धोना भी शनिवार को निषेध माना जाता है, क्योंकि ऐसा करने से जातक पर शनि की वक्र दृष्टि पड़ती है, जिससे जातक को भयानक समस्याओं से जूझना पड़ सकता है। वहीं शनिवार के दिन ज्योतिष शास्त्र में तेल, कोयला, नमक और लोहे की वस्तु खरीदना वर्जित माना जाता है, क्योंकि ऐसा करने से उस जातक को व्यापार और कार्य में हानि उठानी पड़ सकती है। इस दिन लड़की को ससुराल भेजना भी ज्योतिष शास्त्र में अशुभ माना जाता है, क्योंकि इस दिन लड़की भेजने से उसके पारिवारिक जीवन में अशांति आ जाती है। इन सब के अलावा ज्योतिष शास्त्र में यह भी माना जाता है कि शनिवार के दिन कोई भी नया व्यापार शुरू नहीं करना चाहिए और न ही नए वस्त्रों या गाड़ी को इस दिन खरीदना चाहिए, क्योंकि इस दिन नई वस्तुएं उस व्यक्ति के लिए फायदे की तुलना में नुकसानदायक ज्यादा बन जाती है। शनिवार के दिन शराब से दूर रहना चाहिए। शनिवार के दिन शराब पीने वालों पर शनिदेव अपनी कुदृष्टि डालते हैं। शनिवार के दिन शराब को छूना तो दूर, उसे पीने का मन में विचार भी नहीं लाना चाहिए, अन्यथा व्यक्ति को शनिदेव के दंड का सामना करना पड़ सकता है। शनिवार के दिन दूसरों का धन गलत तरीके से लेना अथवा चुराना बहुत ही अशुभ माना जाता है। ऐसे लोगों के धन को छूना भी नहीं चाहिए जो दूसरों को लूटकर धन प्राप्त करते हैं। शनिवार के दिन ब्याज भी नहीं लेना चाहिए, अन्यथा शनि देव भयंकर दंड देते हैं। इतना ही नहीं, ज्योतिष शास्त्र में शनिवार के दिन ऐसे विशेष उपाय और टोटके बताए गए हैं जिन्हें करने से व्यक्ति अपनी सारी समस्याओं और पीड़ाओं का नाश करके सुखी जीवन को प्राप्त कर सकता है।
सबसे पहला उपाय है, इस दिन अपनी लंबाई के माप का लाल धागा लेकर इसे पीपल के पत्ते पर बांध दें, जिसके बाद इस पीपल के पत्ते को अपने कष्ट और पीड़ा का ध्यान करते हुए जल में प्रवाहित कर दें। यह उपाय सभी दुखों का नाश करने वाला माना जाता है। इसके अलावा आप एक अन्य उपाय भी कर सकते हैं। इसके लिए आप एक नींबू और चार लौंग लेकर हनुमान जी के मंदिर जाएं, जिसके बाद इस नींबू में ये चारों लौंग धसाकर हनुमान चालीसा का पाठ करें और नींबू को हनुमान जी के चरणों में अर्पित कर दें। ऐसा करने से आपकी सभी कार्यों में सफलता की संभावना बढ़ जाएगी। यदि आप शनिवार के दिन पीपल के पत्तों पर शनि देव का मंत्र लिखते हैं, ओम शनिश्चराय नमः, और उस पीपल के पत्र को शनि देव के चरणों में रख देते हैं, तो आपके जीवन में चल रही अनेकों समस्याओं का अंत हो जाता है। यह उपाय आपको तरह तरह के संकटों से मुक्ति दिला देता है। शनि महाराज को पीपल का पेड़ अति प्रिय होता है। पीपल के वृक्ष की पूजा करने से शनि देव प्रसन्न होते हैं। शास्त्रों में यह बताया गया है कि पीपल के पेड़ पर सभी देवी देवताओं का वास होता है, इसलिए शनि देव को प्रसन्न करने के लिए हर शनिवार को पीपल के पेड़ को जल अर्पण करें और परिक्रमा करें। पीपल के पेड़ की जड़ पर राई के तेल का दीपक जलाएं और ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप अवश्य करें। इससे आपके जीवन से जुड़े समस्त कष्टों का नाश हो जाता है। यदि आपके जीवन में धन से जुड़ी समस्या है तो पीपल के वृक्ष का यह उपाय आपको अत्याधिक धन की प्राप्ति दिला सकता है। पीपल के वृक्ष का एक पत्ता लेकर उस पर ओम श्रीम नमः यह मंत्र लिखकर उसे मां लक्ष्मी के चरणों में रख दे और दूसरे दिन उस पीपल के पत्ते को अपनी तिजोरी में रख दे अथवा जिस स्थान पर आप धन रखते हैं उस स्थान पर रखे। यह उपाय आपकी धन संबंधी समस्याओं को समाप्त करता है। maa laxmi ki kripa से आपको धन की प्राप्ति होगी। यदि जीवन में कर्ज की समस्या है अथवा शत्रुओं से परेशान है तो आप पीपल के पत्र पर ओम हम हनुमते नमः यह मंत्र लिखकर उस पीपल के पत्र को हनुमान जी के मंदिर में जाकर उनके चरणों में रख देना चाहिए। ऐसा करने से कर्ज संबंधी समस्याओं से समाधान मिलता है और शत्रुओं से भी रक्षा होती है। अगर आप कामयाबी पाना चाहते हैं, शत्रु से मुक्ति पाना चाहते हैं, तो शनिवार के दिन एक कांसे की कटोरी में सरसों का तेल ले, उसमें एक सिक्का डालकर अपनी परछाई उस तेल में देखे और फिर इस तेल को शनि मंदिर में रख दे अथवा किसी जरूरतमंद को दान में दे। ऐसा करने से शनि देव अत्यंत प्रसन्न हो जाते हैं। शनिवार के दिन काले घोड़े की नाल लाकर अपने घर के मुख्य द्वार पर लगा दे। ऐसा करने से लोगों की बुरी नजर से घर की और घर में रहने वाले लोगों की रक्षा होती है।
तो दोस्तों, उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट में जय शनिदेव अवश्य लिखे। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।